मैं भाई तू को, आप कौन हो? तो वो बोला भाई मैं ऋषभ पंत हूँ। ऋषभ पंत कौन? भाई मैं भारतीय क्रिकेटर हूँ। तो मैंने जल्दी से एक सवारी से शॉल ली, उसको उड़ाया और दूसरी तरफ जो सड़क दिल्ली से रुड़की जा रही है उस सड़क के पार करके उसको वहाँ डिवाइडर पे बैठा दिया। तब तक मैंने एंबुलेंस को फ़ोन किया, क्योंकि वो लंगड़ा रहा था, वो बार बार बोल रहा था भाई मेरी टांग टूट गई है। उसने बोला भाई मेरी मम्मी को फ़ोन मिला दे। एक यात्री के फ़ोन से हमने उसकी मम्मी को फ़ोन मिलाया, तो मेरा तो फ़ोन बिजी था। यात्री का को बोला मैंने भाई फ़ोन मिला, ये नंबर बताया, उसने नंबर बताया तुरंत। तो उसकी मम्मी का फ़ोन आया स्विच ऑफ। तो वो बोला यार मेरी मम्मी तो सो रही होंगी। तो घर आए तो हमने न्यूज़ में देखा भाई ये तो काफ़ी बड़ी पर्सनैलिटी है। तो उसके बाद थोड़ा सा।
के साथ मैंने उसके हाथ में पैसे रखे, मैंने उसको बिठा भाई, वो कहने, उसने कहा भाई एंबुलेंस वाले मैं भाई इसको भाई जल्दी से जल्दी ले जा, अच्छे हॉस्पिटल में ले जा। तो उसको बोला, मैं कहा भी ये क्रिकेटर है।
दिल्ली से रुड़की जाते वक्त क्रिकेटर ऋषभ पंत की कार का एक्सीडेंट हो गया। किस तरीके से एक्सीडेंट हुआ, हादसा हुआ, किस कंडीशन में, उस वक्त साम हरिद्वार की तरफ से बस लेकर के सुशील कुमार जी आ रहे थे और उनके साथ में बैठे थे परमजीत नैन, जो कि बस के कंडक्टर हैं और ये बस के ड्राइवर थे। दोनों लोग एकदम आगे बैठे थे, इसलिए इन लोगों ने दूर से ही कार को देख लिया। जब कार अनियंत्रित हुई, एक्सीडेंट हुआ और दूसरी तरफ कार आती है। सुशील कुमार जी बस चला रहे थे, हम इनसे पूछते हैं, सुशील जी क्या देखा आपने, सबसे पहले कब नजर पड़ी आपकी?
नजर तो जी जैसे शिकारी की नजर शिकार पे होती है तेरे पे, तो मैंने देखा भाई हमारी नजर रहती है आगे पीछे गाड़ियों पे, आगे वाली पे, पीछे वाली पे, अपनी पे भी। मैंने दूर से देखा, मैं कनेक्टर बातें करते रहते हैं, किसकी भी नजर गई भाई ये गाड़ी बहुत अनियंत्रित हो रही है। वो क्यों 200-300 मीटर पहले ही अंदाजा हो गया था, क्योंकि लाइटें ऐसे डडगुमा रही थी। मैं कहा भाई गया ये तो एक्सीडेंट होगा, एक्सीडेंट होगा। इतनी बात करते करते वो हमारे से 100 मीटर आगे डिवाइडर से टकराए, डिवाइडर से टकराते 3-4 पलटे लिए और फिर वो कनेक्टर साइड में सीधी होगी, क्योंकि मैं भी कनेक्टर साइड में हमारी बस थी। मैं कहा बिल्कुल ये तो सामने सामने की टक्कर है, इसमें तो बचना मौत है, क्योंकि सीधी आएगी तो बस के अंदर घुसेगी, हमारे दो शीशे शीशे के अंदर घुस जाएगी। मैंने देखा भाई ये तो बचना मुश्किल है। वो थोड़ी कनेक्टर साइड में जाती दिखी, तो मैंने, क्योंकि मैं कनेक्टर साइड में था, मैंने गाड़ी को ड्राइवर साइड में डाल दिया।
ओके।
तो मेरे बचाव ये रह गया। वो जैसे ही मैंने ड्राइवर साइड में करी, क्योंकि फासला था 100 मीटर का होगा, वो ड्राइवर साइड में कनेक्टर साइड में गाड़ी निकल गई। संपत्ति मैंने देखा भाई गाड़ी में आग लगी, मैं एक साइड ब्रेक मारे जबरदस्त, उस साइड से मेरा कनेक्टर परमजीत नैन उतरा, एक साइड से मैं खिड़की से स्पीड से देखा तो हमने वो आधा वैसे इस टाइप में था, हमने आधे के बाहर निकाला, खींच लिया हमने जी। देखो मैं डेड हो रहा था वो तो कुछ में ऐसा लगा, हमने खींचा, कुछ उसका खरोचे भी आई, वो हमारे खींचने से भी आई है।
ऐसा लगा आपको?
हम ये कहते हैं हाँ, क्योंकि हमें प्रायोरिटी थी जो इसके अंदर बच्चे ना हो, लेडीज ना हो, उनको बचाने के लिए, क्योंकि ये तो खत्म हो चुका है।
ऐसा लग रहा था।
हाँ, क्योंकि गाड़ी में आग लग चुकी थी, उसको बचाने के लिए वो फिर उसको डिवाइडर पे लौटाया ना हमने, तो वो होश आ गया उसको थोड़ा।
अच्छा।
हाँ, मैं गाड़ी को
अच्छा, जब आप लोगों ने गाड़ी से खींचकर उन निकाल रहे थे ऋषभ पंत को, तो वो बेहोश थे?
जी जी बेहोश थे जी, बेहोश थे बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बेहोश थे।
उसके बाद क्या हुआ जब आप लोग लिटाए वहाँ पर, तो उसके बाद क्या हुआ?
लिटा सर, मैंने सुशील को बोला भाई गाड़ी में देखो कोई और पर्सन तो नहीं है, कोई और आदमी तो नहीं फंसा हुआ है। तो ये गाड़ी की तरफ भागा तो वो कॉन्शियस हो गया था। तो वो बोला भाई गाड़ी में कोई नहीं है, मैं ही हूँ बस अकेला। मैं भाई तू को, आप कौन हो? तो वो बोला भाई मैं ऋषभ पंत हूँ। ऋषभ पंत कौन? भाई मैं भारतीय क्रिकेटर हूँ। तो मैंने जल्दी से एक सवारी से शॉल ली, उसको उड़ाया और दूसरी तरफ जो सड़क दिल्ली से रुड़की जा रही है उस सड़क के पार करके उसको वहाँ डिवाइडर पे बैठा दिया। तब तक मैंने एंबुलेंस को फ़ोन किया, सुशील कुमार ने पुलिस को फ़ोन लगाया। 108 नंबर पे एंबुलेंस को फ़ोन करने के बाद जस्ट 15 मिनट के बाद एंबुलेंस आई। तब तक मैंने जो उसका सामान बिखरा पड़ा था, कुछ पैसे सवारियों ने या यात्रियों ने उठा लिए थे, उसके कुछ रह गए थे, जो रह गए थे वो उनके कलेक्ट करवा के रखे, सामान रखा कलेक्ट करवा के। और फिर एंबुलेंस आ गई 15 मिनट के बाद एंबुलेंस में उसको बिठाया हमने दोनों ने, कुछ यात्रियों ने एंबुलेंस में बिठा के जो उसके पैसे थे उसके पास दे दिए, भाई अपने ये पैसे पकड़। उसको मुंह पे भी खून आया हुआ था, पीछे से भी खरोंचे थी, एक टांग में मेरे को तो लगा था वो टूट गई है, टूटी चुकी है, क्योंकि वो लंगड़ा रहा था, वो बार बार बोल रहा था भाई मेरी टांग टूट गई है। उसने बोला भाई मेरी मम्मी को फ़ोन मिला दे, एक यात्री के फ़ोन से हमने उसकी मम्मी को फ़ोन मिलाया। तो मेरा तो फ़ोन बिजी था, यात्री का को बोला मैंने भाई फ़ोन मिला, ये नंबर बताया, उसने नंबर बताया तुरंत। तो उसकी मम्मी का फ़ोन आया स्विच ऑफ। तो वो बोला यार मेरी मम्मी तो सो रही होंगी, तो अब क्या करें। तो एंबुलेंस में तब तक एंबुलेंस आ गई थी, बिठा दिया था भाई एंबुलेंस। उसको एंबुलेंस वाले को मैंने बोला भाई आप, एंबुलेंस वाले को बोला भाई आप इसको ले जाओ और अच्छे से हॉस्पिटल में, अच्छे से हॉस्पिटल में एडमिट कराओ इसको। तो वो चले गए थे, हमारे पास काफ़ी यात्री थे तो उनको भी उनके गंतव्य पे पहुंचाना था। तो मैं, मैंने सुशील को बोला भाई सुशील अब चल, यात्रियों को भी छोड़ना है, अब ये तो कर्तव्य हुआ पूरा, अब अगला कर्तव्य पूरा करते हैं। तो उसके बाद हम दोनों अपने गंतव्य पे आगे बढ़े। तो अगर आए तो हमने न्यूज़ में देखा भाई ये तो काफ़ी बड़ी पर्सनैलिटी है। तो उसके बाद थोड़ा सा
तो आप ये बताएँ कि जब यात्री लोग उतरे, आप क्रिकेट में क्या इंटरेस्ट नहीं लगते? आप ऋषभ पंत को नहीं पहचान पाए?
सर मैं पहले इंटरेस्टेड था, लेकिन अब ये नए खिलाड़ी आ गए हैं, छोड़ दिया सर्विस लगने के बाद पाँच छः साल से मैं कम ही देखता हूँ।
तो उतने कितने यात्री रहे होंगे आपकी बस में?
बस में सर अप्रोक्सीमेट तीस यात्री थे।
तो उन तीस में से भी कोई ऋषभ पंत को नहीं पहचान रहा?
नहीं, वो तो पंद्रह तो सर उतर के भाग गए थे, डर गए थे वो।
डर गए?
हाँ डर गए थे। पंद्रह सोलह सवारी जो रुड़की से चढ़ी थी ना, वो डर के मारे भाग गई। फिर कुछ सवारियां जो बहादराबाद बाईपास से चढ़ी थी, सात आठ आदमी थे, उनमें से तीन आदमी उतर के आए, बाकी कोई नहीं आया।
बाकी कोई उतर के नहीं आया?
नहीं, कोई नहीं आया।
तो वो लोग भी नहीं पहचाने?
नहीं, कोई वो, मैं भी नहीं पहचाना था, मैं ये बोल दूं कोई भी नहीं पहचानता, क्योंकि मुंह पे इतनी ब्लीडिंग थी और फिर पूरा का पूरा मतलब धूल मिट्टी में हो गया था पूरा वो।
अच्छा, एक तो ब्लड भी आया था। ठीक है, ठीक है।
ठीक है।
पहचाने कैसे बताऊँ? फिर वही बात है, चोटिल हो रहे थे, कपड़े सारे फट चुके थे।
शरीर पे कहाँ कहाँ चोट थी?
शरीर पे सर पीछे दोनों साइड पीछे चोट थी और मुंह पे ब्लीडिंग आ रही थी, ये नहीं पता था वो मुंह में से आ रही है या सर में से आ रही है। और एक पैर फ्रैक्चर था और हाथ पे इधर टूटा हुआ था। तो उसने मतलब गोल्डन चेन भी डाली थी, ये ब्रेसलेट भी डाला था। तो बस ये चोटें थी उसको। वो बोला भाई मेरे मेरे पे चला नहीं, जैसे मैंने उठाया ना उसको तो वो बोला भाई मेरे से चला नहीं जाएगा, मेरा पैर फ्रैक्चर है, पैर टूटा हुआ है। तो मैंने दूसरे की सहायता से, दो सवारियों की सहायता से और उठा के हाँ जी
अच्छा, तो ये आ, उस वक्त वहां पर जब आ, एम्बुलेंस पहुंची तो क्या एम्बुलेंस वालों ने भी नहीं पहुंचाना और क्या कंडीशन थी वो आपने क्यों नहीं पहचाना?
नहीं, किसी ने नहीं पहचाना ना किसी, ये कहते हैं
तो ऋषभ पंत खुद चल करके अंदर जा करके ले
नहीं, नहीं खुद नहीं, ऐसे चल रहा था ये कनेक्टर उसको सहारा दे रहा था और यात्री थे, मैं भी था उसके साथ। मैंने उसके हाथ में पैसे रखे, मैंने उसको बिठा भाई, वो कहने, उसने कहा भाई एम्बुलेंस वाले मैं भाई इसको भाई जल्दी से जल्दी ले जा, अच्छे हॉस्पिटल में ले जा। और उसको बोला, मैं कहा अभी ये क्रिकेटर है और मैं कहा लेट बोला ठीक है हम ले जाते हैं, क्योंकि हम साथ में चले जाते कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हम एक बंधन में बंधे होते हैं, सरकारी कर्मचारी हैं, हम नहीं छोड़ सकते।
तो कितनी देर में आ, एक्सीडेंट के कितनी देर बाद उन्होंने आ, आपकी बात हुई जब आपको ऋषभ पंत ने बताया कि वो क्रिकेटर है और ऋषभ पंत उनका नाम?
छह सात मिनट के बाद उसने बताया था कि मैं ऋषभ पंत हूँ, क्योंकि जब निकाला है उस टाइम होश में नहीं था वो, जब हमने उसको डिवाइडर पे लौटाया ना जब होश में आया वो। हाँ जी, क्योंकि हम उसके चारों तरफ गाड़ी के ढूंढ रहे थे ऐसे, क्योंकि वो पर्स इकट्ठे उठे हुए थे, कपड़े खिंडे हुए थे, समझ में नहीं आ रहा था आदमी है इसके अंदर लोहा है क्या है। तो मैं घूम रहा था इसकी गाड़ी के चारों तरफ, तो नहीं सीधी थी, सीधी थी, हाँ सीधी थी,
गाड़ी सीधी थी या उल्टी? अच्छा सीधी गाड़ी। पुलिस पुलिस पहुंच पाई थी उस?
पुलिस नहीं पहुंच पाई थी।
कितनी देर आप जब एम्बुलेंस वहां से आपके पहुंचने पे, एक्सीडेंट होने पे और आप एम्बुलेंस आने में कितना टाइम लगा?
एम्बुलेंस आने में कम से कम बीस मिनट लगी है जी। जी जी,
और एम्बुलेंस कितनी देर बाद वहां से ऋषभ पंत को लेके निकली?
तीन मिनट के अंदर।
तीन मिनट।
तीन, तीन, तीन।
उसके बाद आप कब वहां से निकले?
मैं चौथी या पांचवें मिनट में हमने अपने यात्रियों को बस में बिठाया, ठीक, क्योंकि साइड में जाके बैठ गए थे यात्री, ठीक, क्योंकि तो उनको बुलाया, बुला के अपने भाई पानीपत वाले यात्री आ जाओ, बैठ जाओ अपनी बस में, तो हम चल पड़े थे जी।
जी जी जी।
क्योंकि
तकरीबन 25 मिनट तक तो आप लोग स्पॉट पे थे,
हाँ, पच्चीस मिनट के आसपास हम स्पॉट पे थे सर।
लेकिन उतनी देर में पुलिस नहीं पहुंच पाई थी।
नहीं, ये टाइम है इसमें फोन में जो मैंने तो ये, इसके अंदर मैंने ये कॉल कराया था, ये चश्मा ले आना, मैं पाँच बज के इक्कीस मिनट पे मैंने पुलिस को फोन कर रखा है, इक्कीस मिनट पे।
कितने बजे? पांच बज के इक्कीस मिनट पे आपने पुलिस को फोन किया और उसके बाद तकरीबन पांच पैंतालीस के आसपास आप।
कहाँ पे हुआ, कैसे हुआ, कहाँ है, कैसे है, किस जगह है, ऐसे में फोन आते रहे उनके। मैं नहीं कहता फोन आए कभी थाने से आके उनको समझ में भाई बता दिया नारसन एक बस स्टॉपेज है, ये नेशनल हाईवे के ऊपर है, रुड़की हरिद्वार इसके दिल्ली पे, तो उनको बताता रहे वो, फिर भी मतलब होगा कुछ।